नमस्कार दोस्तों, मैं आपका स्वागत करता हूं अपने चैनल Tej Civil Contractor में। दोस्तों, जब हम स्लैब डालते हैं, छत यानी छत डालते हैं, तो उसके अंदर गंजा जो नीचे गंजी निकल जाती है रोड़ी, वहाँ से पानी लीकेज हो जाता है, तो ठेकेदार को बहुत सारी बातें सुनने को मिलती है। तो इसलिए जो भी आप नए ठेकेदार बनने जा रहे हो और ये ठेकेदार हैं जो अभी काम कर रहे हैं प्रेजेंट में, तो कुछ इन चीज़ों का विशेष ध्यान रखें। तो दोस्तों, इसके लिए आपको vibrator लगाते हैं, vibrator सब लोग लगाते हैं, लेकिन vibrator लगाने के चक्कर में जो रोड़ी डालने वाली लेबर होती है वो थोड़ी लापरवाही कर जाती है। तो इसलिए आप इन चीज़ों को विशेष ध्यान रखें। या तो आप उस चीज़ को देखते हो तो आप खड़े रहें साइड पे, या फिर आपका कोई सुपरवाइज़र है तो वो भी खड़ा रहता है। तो इन चीज़ों को विशेष तरीके से ध्यान रखें। तो दोस्तों, दो तरीके से इसमें वो चला है। पहले इसके अंदर ना देखो एक vibrator चला दिया है और दूसरा वाला अब एक प्लेट vibrator भी है। इससे क्या है, रोड़ी पूरा अपना जगह पे जहाँ भी कुछ पॉइंट होते हैं वो सब निकल के बाहर आ जाते हैं, क्योंकि अपनी जगह पर रोड़ी और सीमेंट, डस्ट, बजरी जो भी होता है सारा कुछ उसमें सेट हो जाता है दोस्तों। तो इससे एक विशेष तरीके से ये सेट होने से कभी भी आपके उसके अंदर ना स्लैब के अंदर जब पानी लीकेज कहीं से नहीं होता है। अगर ऐसी कंडीशन में आप ये प्लेटें और vibrator चला दें तो आपको ये लगा कि तरीके से चला देंगे तो आपको कभी भी रोड़ी गंजी नहीं निकलेगी। और उसके बाद में आप जब भी पानी छत पे जब स्लैब का दूसरे दिन तीसरे दिन इसका पानी जब भरते हो तो कहीं से भी लीकेज नहीं आएगा। और बहुत सी जगह पे देखते हैं हम कि उसमें कहीं से पानी चू जाता नीचे एक ही साइड में हल्का हल्का फुल्का कहीं से बूंद बूंद पानी गिरता है। तो इन चीज़ों का विशेष ध्यान रखना चाहिए दोस्तों। तो ये vibrator है, ये प्लेट वाला vibrator है। तो आप इस तरीके से आप ये काम अपनी जो साइडों पे करते हैं तो वो कर सकते हैं। अब ये चीज़ें सिर्फ काम दिखाने के लिए सब कुछ होते हैं, लेकिन तरीका जो होता है काम करने का वो तरीके से अगर कर दें तो दोस्तों उसमें कोई ज़्यादा टाइम नहीं लगता। लेकिन लोग बाग क्या करते हैं, काम करते वक्त लापरवाही कर जाते हैं थोड़ी सी भी, और थोड़ी सी लापरवाही से होता क्या है, तुरंत उसमें बाद में जब पानी भरते हैं छत के ऊपर तो उसके अंदर पानी चू जाता है, फिर कंडीशन यही आ जाती है, अरे यार आपने काम सही नहीं किया। दोस्तों सब कुछ ठीक होता है, थोड़ा सा तरीके से काम करने का फ़र्क होता है और कोई दिक्कत नहीं है। दोस्तों अगर आपको ऐसे।